RamvrikshBenipuri जी का रेखा चित्र Mangar। हट्टा कट्टा शरीर, कमर में भगवा, कंधे पर हल, हाथ में पैना, आगे आगे बैल का जोड़ा, अपनी आवाज़ के हहास से ही बैलों को भगाता, मेरे खेत की ओर सुबह सुबह जाता। जब से मुझे होश है मैंने Mangar को इसी रूप में देखा है, मुझे ऐसा लगता है। हाँ, मुझे याद आता है हल के बदले कभी-कभी मुझे भी उसके कंधे पर चढ़ने का सौभाग्य मिल चुका है, लेकिन ऐसे मौके बहुत कम आए हैं, क्योंकि न जाने क्यों Mangar को बच्चों से वह स्वाभाविक स्नेह नहीं जो उसके जैसे लोगों में प्रायः देखा जाता है। उसे देखकर बच्चे भागते ही रहे हैं और आज जब Mangar अशक्त जर्जर हो चुका है, बच्चे मानो इसका बदला चुकाने को अपनी छोटी छड़ियों से उसे छेड़ कर भागते हैं। और जब वह झल्लाता, उन्हें मारने के लिए अपनी बुढ़ापे की लकुटिया खोजता या खींचकर गालियां बकने लगता, तो वे खिलखिला पड़ते और उसका मुंह चिढ़ाने लगते हैं। बच्चों से उसकी वितृष्णा क्यों हुई? शायद इसलिए तो नहीं कि उसे जो एक ही बच्चा नसीब हुआ वह कमाऊ पूत बनने के पहले ही उसे दगा देकर चल बसा, और जो उसकी एक बच्ची भी सो लूलो, और जिसकी शादी में उसने इतनी दरियादिली दिखाई, लेकिन एक बार, एक बार मुसीबत काटने उसके दरवाजे पर पहुंचा तो दामाद ने ऐसी बेरुखी दिखलाई कि Mangar का स्वाभिमान उसे वहां से जबरदस्ती भगा लाया। Mangar का स्वाभिमान, गरीबों में भी स्वाभिमान, लेकिन Mangar की खूबी यह भी रही है, Mangar ने किसी की बात कभी बर्दाश्त नहीं की और शायद अपने से बड़ा किसी को मन से माना भी नहीं। मगर मेरे बाबा का अदब करता था, शायद उनके बुढ़ापे के कारण। सुना है मेरे बाबूजी को वह बहुत चाहता था, शायद उनके नेक स्वभाव के कारण। किंतु मेरे चाचाओं को तो उसने हमेशा अपनी बराबरी का ही समझा, और मुझे तो वह कल तक तू ही कहकर पुकारता रहा है। किसकी मजाल जो Mangar को बदजुबान कहे, हलवाहों को मिलने वाली नित दिन की गालियां तो दूर की बात।
ऐसा क्यों? उसका खास कारण मंगर का यह हट्टा कट्टा शरीर और उससे भी अधिक उसका सख्त कमाऊपन, जिसमें ईमानदारी ने चार चांद लगा दिए थे। जितनी देर में लोगों का हल दस कट्टा खेत जोतता, मंगर पंद्रह कट्ठा जोत लेता और वह भी ऐसा महीन जोतता कि पहली चास में ही सिराओ मिलना मुश्किल। मंगर को यह बताने की ज़रूरत नहीं कि कल किस खेत में हल जाएगा। वह शाम को ही सारे खेतों की आर पार घूम आता और जिसकी ताक होती वहां हल लिए सुबह सुबह पहुंच जाता। जुताई के वक्त किसी की देख रेख की भी ज़रूरत नहीं। आम हलवाहों के पीछे किसान जो लठ लेकर पड़े रहते हैं और तो भी वे जी चुराते, ढिलाई करते, आज का काम कल के लिए छोड़ते, यह आदत मंगर में थी ही नहीं। यूं ही रखवाली चाहे हरी फसल की हो या सूखी पसही की, खलिहान में चाहे बोझों की सील हो या अनाज की रास, मंगर पर सब छोड़कर निश्चिंत सोया जा सकता था। दूसरा ऐसा जन मिलेगा कहाँ? फिर क्यों ना उसकी कद्र की जाए। मेरे बाबा कहते थे, मंगर हलवाहा नहीं है, स्वांग है। वह अपने स्वांग की तरह ही कभी कभी रूठ जाता था और जब तब लोगों को झिड़क भी देता था। उसकी झिड़क सबके सर आंखों पर, उसका रूठना और उसकी मनौती होती। कभी कभी बातें कुछ बढ़ भी जाती। एक दिन काफ़ी कहा सुनी हो गई। दूसरी सुबह मंगर हल लेने नहीं आया। इधर से बुलावट भी नहीं गई। रुपये हैं तब हलवाहे न होंगे, कोई नया हलवाहा लेकर जोता गया। उधर कोई दूसरा किसान आकर मंगर से बोला, मंगरू देख, उन्होंने दूसरा हलवाहा कर लिया है। उन्हें रुपये हैं, हजार हलवाहे मिलेंगे, तो तेरे भी शरीर है, हजार गृहस्थ मिलेंगे, चल हमारा हल जोत, तू जो कहेगा मजदूरी दूंगा। लेकिन मेरा सिर जो दर्द कर रहा है, मंगर ने इसका जवाब दिया और उसका यह सर दर्द तब तक बना रहा जब तक झक मारकर मेरे चाचा जी फिर उसे बुलाने नहीं गए, क्योंकि चार दिनों में ही मालूम हो गया मंगर क्या है। बैलों के कंधे छिल गए, उनके पैर में फार लग गए, खेत में हल तो चला लेकिन न ढेला हुआ न मिट्टी मिली। फिर खेत की आर पर बैठे दिन भर हलवाहे को टुकारी देते रहिए, तब कहीं दस कट्ठा जमीन जुते। मंगर के बिना काम चल नहीं सकता।
चाचा जी उसके दरवाजे पर खड़े हैं। मंगर भीतर घर में बैठा है। मंगर की अर्धांगिनी भकौलिया ने कहा, मालिक खड़े हैं, जाओ मान जाओ। कह दे मेरा सिर दर्द कर रहा है, मंगर ने चाचा जी को सुनाकर कहा। मालिक जरा इनके सिर पर मालकिन से तेल दिला दीजिएगा, भकौलिया हंसती हुई बोली। तू मुझसे दिल्लगी करती है, मंगर के स्वर में नाराजगी थी। मंगर चलो, आपस में कभी कुछ हो ही जाता है, माफ करो, चाचा जी के स्वर में आरज़ू मिन्नत थी। जाइए उसी से जुतवाइए जिससे चार दिन जुतवाया है, मुझे ले जाकर क्या होगा, आधी रोटी की बचत भी तो होती होगी। यूं ही नोक झोंक मान मनोवल। फिर मंगर अपना हलवाही का पैना हाथ में लिए आगे आगे और चाचा जी पीछे पीछे। वह आधी रोटी की बचत किया, इसे समझा आपने? इसे मंगर का खास इजारा समझिए। जहां गांव भर में हलवाहे को एक रोटी मिलती, मंगर के लिए डेढ़ रोटी जाती। वह भी रोटी सुअन्न की हो और अच्छी पकी हो, उस पर कोई तरकारी भी ज़रूर हो, क्योंकि मंगर किसी का कच्चा नमक नहीं खाता। मंगर की सभी शर्तें पूरी होती, लेकिन यह डेढ़ रोटी वह खुद खाता ऐसा आप नहीं समझे। क्या अपनी अर्धांगिनी के लिए लाता? नहीं, आधी को दो टुकड़े कर दोनों बैलों को खिला देता। यूं यह आधी रोटी फिर मेरे ही घर में लौट आती, लेकिन इसमें कोई काट कपट हो नहीं सकती थी। महादेव मुंह ताके और मैं खाऊं, यह कैसे होगा? मंगर के लिए ये बैल बैल नहीं, साक्षात महादेव थे। एकाध बार बात बहुत बढ़ गई तो मंगर मेरा गांव छोड़कर चला गया, लेकिन गांव में रहते उसने दूसरे का परिहत नहीं पकड़ा। दूसरे गांव में भी वह जम नहीं सका। तब तीसरा गांव देखा और अंत में मारा मारा फिर मेरे गांव लौटा। शायद मेरे घर ऐसा कद्रदां उसे कहीं नहीं मिला। मंगर का स्वभाव रूखा और बेलौस रहा है। किसी से लल्लो चप्पो नहीं, लाई लपटाई नहीं, दो टूक बातें चौटूक व्यवहार। तो भी न जाने क्यों मंगर मुझे शुरू से ही स्नेह की नज़र से देखता रहा है। शायद इसीलिए कि मेरे बाबूजी उसे बहुत मानते थे। अब भी कहता है, मालिक थे हमारे मंझले बाबू।
वह मरे, मेरी तकदीर फूटी। और शायद इसलिए भी कि मैं बचपन से ही टूअर हूँ। माँ मर गई, पिताजी चल बसे, तभी तो उसने अपना पवित्र कंधा मुझे दिया। और जब कुछ बड़ा हुआ, मैं ननिहाल जाने आने और रहने लगा, तो याद आता है Mangar ही मुझे वहाँ पहुँचाता। मैं एक छठी घोड़ी पर सवार, Mangar सिर पर सौगात की चीज़ें और मेरी किताबें लिए घोड़ी की लगाम पकड़े आगे आगे। जहाँ नीच ऊंच ज़मीन होती, कहीं मैं घोड़ी से गिर न जाऊं, बगल में आकर एक हाथ से मुझे पकड़ भी लेता। उसके बलिष्ठ हाथों के उस कोमल स्पर्श का अनुभव आज भी कर रहा हूँ। ज्यों-ज्यों बड़ा होता गया, घर से मेरा संबंध टूटता गया। बकौल Mangar, मैं तो अपने ही घर का मेहमान बन गया। लेकिन जब जब दो चार दिनों के लिए घर जाता, Mangar को उसी रूप और उसी पेशे में देखा किया। कपड़ों से Mangar को बहशत रही है। हमेशा कमर में भगवा ही लपेटे रहता। उसे धोतियां मिली हैं। गोवर्धन पूजा के दिन हर साल एक नई धोती लिए बिना वह बैल के सींगों में लटकन बांधता क्या? यों भी बाबा और चाचा साल में जब तब पुरानी धोतियां दिया करते। घर में शादी ब्याह होने पर उसे लाल धोतियां भी मिली हैं। मेरी शादी में Mangar के लिए नया कुर्ता भी बना था, लेकिन धोतियां हमेशा उसके सिर का ही सिंगार रहीं, जिन्हें वह मुरेठे की तरह लपेटे रहता। और कुर्ता जब मेरी किसी कुटमैती में वह संदेश लेकर जाता, तभी उसकी देह ढकता। यों साधारणतः वह हमेशा नंग धड़ंग रहता। और मैं कहूँ, मुझे उसका शरीर उस रूप में बहुत ही अच्छा लगता। आज एक कलाकार की दृष्टि से कहता हूँ, Mangar को खूबसूरत शरीर मिला था। काला कलूटा फिर भी खूबसूरत। सौंदर्य को रंग साजी और नक्काशी का मजमुआ समझने वालों की रुचि मैं समझ नहीं पाता। यह कहने की गुस्ताखी के लिए आज भी मैं माफ़ी मांगने को तैयार नहीं। Mangar का वह काला कलूटा शरीर एक संपूर्ण सुविकसित मानव पुतले का उत्कृष्ट नमूना। लगातार की मेहनत ने उसकी मांसपेशियों को स्वाभाविक ढंग पर उभार रखा था। पहलवानों की तरह उनमें अस्वाभाविक उभार नहीं आई थी। जांघें, छाती, भुजाएं सब में जहां जितनी जैसी गठन और उभार चाहिए, बस उतनी ही। न कहीं मांस का लौंदा, न कहीं सूखी काठ। एक सुडौल शरीर पर स्वाभाविक ढंग से रखा एक साधारण सिर। Mangar के शरीर का ख्याल आते ही मुझे प्राकृतिक व्यायाम के हिमायती मिस्टर मूलर की आकृति का स्मरण हो आता है। सैंडो के शैदाई उससे कुछ निराश हो तो आश्चर्य नहीं।
लेकिन आज न वह देवी रही, न वह कड़ाह रहा। मंगर वह नहीं रहा जो कभी था। गरीबी को वह अपने अक्खड़पन से हमेशा धत्ता बताए रहा, लेकिन उम्र के प्रहारों से वह अपने को बचा नहीं सका। उसकी एक एक चोट उसे धीरे धीरे जर्जर बनाती रही और आज उस पर यह कहावत लागू है, सूखी हाड़ ठाट भई भारी, अब का लड़बड़ हे व्यापारी। उसके शरीर के मांस और मांसपेशियां ही नहीं गल गई हैं, उसकी हड्डियां तक सूख गई हैं। आज का उसका यह शरीर उस पुराने शरीर का व्यंग्य चित्र मात्र रह गया है। बुढ़ापे के प्रहारों के लिए जो ढाल का काम करती, उस चीज का संग्रह मंगर ने भी किया ही नहीं। आज खाए भी कल को झक्के, ताको गोरख संग न रखे का उपासक यह मंगर संग्रह का तो दुश्मन रहा। कोई संतान भी नहीं रही जो बुढ़ापे में उसकी लाठी बनती। उम्र ने इस निरस्त्र कवचहीन योद्धा पर वे सभी तीर छोड़े जो उसके तर्कस में थे। मंगर बुढ़ापे के कारण हल चलाने के योग्य नहीं रह गया तो कुछ दिनों तक उससे कुछ फुटकर काम लिए गए, लेकिन यह भी ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सका। अब एक ही उपाय रह गया था, उसे पेंशन मिले। लेकिन हलवाहों, यथार्थ अन्नदाताओं के लिए पेंशन की हमारे अभागे देश में कहाँ व्यवस्था है, और व्यक्तिगत दया का दायरा तो हमेशा ही तंग रहा है। फिर मंगर में जली हुई रस्सी की वह ऐंठन और शायद गर्मी भी है, जिससे दया का बादल हमेशा ही उससे दूर दूर भागता रहा है। दया का बादल चाहता है आशीर्वचनों की शीतल सतह, और मंगर के शब्दकोश में उसका सर्वथा अभाव ही समझिए। इसके बदले आज भी वही बेलौस बातें, झड़प झिड़कियां की आंच जो पानी की क्या बात, खून को भी सुखा दे। इसके बावजूद उदारता की स्वाति बूंदें कभी कभी टपकती, किंतु पपीहे की प्यास उससे भले ही बुझे, मंगर के बुढ़ापे की मरुभूमि उससे सींची नहीं जा सकती। यह दावे के साथ कहा जा सकता है कि आज हम मंगर की हड्डियों का यह झांझर भी नहीं पाते अगर उसकी अर्धांगिनी नहीं होती। उसकी अर्धांगिनी भकौलिया, मंगर की आदर्श जोड़ी। वही जमुनिया रंग काली कहकर मैं उसका अपमान क्यों करूं? दो ही बच्चे हुए, इसलिए स्त्रीत्व के उस महान शय से बहुत कुछ वह बची रही जो मातृत्व का सुंदर नाम पाता है। यही कारण है मंगर अजर अमर हो गया, लेकिन भकौलिया अभी चलती फिरती है, कुछ हाथ पांव चलाकर संग्रह कर लेती और दोनों प्राणियों का गुजर चला पाती है। लेकिन यह भी कब तक, क्योंकि वह बेचारी भी दिन दिन छींचती जाती है।
भकौलिया Mangar की आदर्श जोड़ी, शारीरिक ढांचे में ही नहीं स्वभाव में भी। वे भी दिन थे जब वह तमक कर बोलती, झपट कर चलती, न किसी को जल्दी मुंह लगाती और न किसी की हेटी बर्दाश्त करती। जिस किसी ने छेड़ा मानो काली सांपिन के फन पर पैर रखा। लेकिन भकौलिया में सिर्फ फुंकार मात्र थी। डशन और विष का आरोप उसके साथ महान अन्याय होगा। पर मर्दों की अपेक्षा औरतें अपने को परिस्थिति के सांचे में ज़्यादा और जल्द ढाल सकती हैं, इसका उदाहरण यह भकौलिया है। Mangar आज भी वही Mangar है, मुंह का बेलौस या फूहड़ कहिए, लेकिन भकौलिया वही नहीं रही। किसी का बच्चा नेला दिया, किसी को कुटान पिसान कर लिया, किसी का गोबर पाथ दिया, किसी का पानी भर दिया और जो कुछ मिला उसमें पहले Mangar को खिलाकर आप पीछे खाने बैठी। किंतु इतना करने पर भी वह हमेशा Mangar की फटकार सुना करती है। Mangar अपना सारा पित्त और पुरानी झड़प अब ज़्यादातर इसी पर झाड़ता है। भगवान की मर्जी कहकर Mangar जिसके नाम पर अपनी मुसीबतों को बिसर जाने का प्रयत्न करता रहा, उस भगवान ने पार साल उसकी और दुर्गति कर दी। उसे जोरों से अधकापरी उठी। भकौलिया उसकी चिल्लाहट से पसीज किसी दया की मत्ती से दालचीनी मांग लाई और उसे बकरी के दूध में पीसकर उसका लेप उसके ललाट पर कर दिया। बाई पुटपुरी पर और आंख पर भी लगा दे, Mangar ने लेप की पहली ठंडाई अनुभव कर कहा। भकौलिया हुक्म बजा लाई, लेकिन यह क्या, जहां जहां लेप था वहां अजीब जलन शुरू हुई। जलन जख्म में बदली और जख्म ने उसकी एक आंख ले ली। जब मैं घर गया, बबुआ जी मेरी एक आंख चली गई, मैं काना हो गया, कहकर Mangar रोने लगा। शायद Mangar को मैंने यह पहली बार रोते देखा। मैं उसे ढांढस दे रहा था, लेकिन मेरा हृदय और विपदा अकेली कब रही। पिछले माघ में मैं घर पहुंचा। सुबह धूप निकल आई थी, लेकिन अपने चिर अभ्यास के अनुसार मैं आंखें मूंदे रजाई से लिपटा पड़ा था। थोड़ी थोड़ी देर पर कुछ गिरने की सी धम धम आवाज़ आई। रजाई मुंह से हटाकर आंखें खोली, देखा सामने पुआल के टाल के नज़दीक एक काला सा अस्थि पंजर बार बार खड़ा होने की कोशिश करता और गिरता है। यह क्या? चौंक कर उठा, उस ओर बढ़ा। यह तो Mangar है। सुना था Mangar को अर्धांग मार गया है। देखा, आंखें सजल हो उठी। निकट गया, उसे संभाला, फिर कहा, Mangar पड़े क्यों नहीं रहते? यह कैसी चोट लग रही होगी।
पड़े पड़े मन ऊब जाता है बबुआ, Mangar ने जवाब दिया। उफ, नसें ढीली पड़ गई, खून का सोता सूख गया, लेकिन मानो अब भी उसमें तरंगें उठती और किसी सूखे सागर की तरह बालू के तट पर सिर धुन पचाड़ खा गिर गिर पड़ती है। कैसा करुण दृश्य।